आप कुछ भी कर सकते हैं अगर आप इसे habit में breakdown कर लें और इस पर काम करना शुरू करें ये कोई आसान काम नहीं है कि नहीं habit अपनाने का आपने decide किया और इस पर काम करना शुरू होगे इसी वजह से आप एक time में कुछ ही habit इंट्रोड्यूस करवा पाते हैं हलो दोस्तो रीडर बुक्स क्लब में आपका फिर्च से सागत है आज हमें कैसे किताब की बारे में बात करने वाले हैं जिससे हम जानेंगे कि कैसे अपनी छोटी-छोटी habits पर ध्यान दे कर हम आसानी से अपना best version बन सकते हैं इस किताब का नाम है जिसे टिनान ने लिखा है अगर आप इस बुक में बताए गई बातों को सिर्फ एक किस दिन भी फॉलो कर पाए तो आप लाइफ में बहुत आगे जा सकते हैं टिनान एक जाने माने ब्लॉगर हैं और टाइम मैगजीन के टॉप 25 ब्लॉगर में से एक हैं वो एक ब्लॉगिंग ब्लेटफर्म सेट के को फाउंडर भी हैं जोनके ब्लॉग्स को होस्ट करता है इन्होंने अपना बहुत सारा टाइम दुनिया को ट्रावल करने में लगाय है वो भी सर्फ एक बैक पैक के साथ और अपने अक्च्वल घर में वो 2006 के बाद से नहीं रहे हैं उन्होंने अपना जादा टाइम छोटे कैम्स में गज़ा रहा है और ये बताते हैं कि किस हैबिट को चूज करके काम किया जाए उसे कैसे में करें रेगुलेट करें इनका एकसेस करें और पूरी जर्नी के दोरान जिम्मेदार बने रहें इसमें एक यूसल सेक्शन है जहां पर वो पॉपलर हैबिट को ब्रेकडाउन करते हैं वो इनके फायदे और नुकसान को अनलाइस करते हैं ऐसी फीलिंग जिने आप स्पेसिविक हैबिट को बिल करते टाइ तो सभी जरुतमन लोगों के साथ इस वीडियो को शेर करना ना भूलें क्या पता उनकी जिन्दकी इस वीडियो को देखने के बाद बदल जाएं को खर्च करते हैं हालके विल्पावर को बिल्ड किया जा सकता है लेकिन इसके भी कुछ लिमिटेशन्स हैं और ये एंडलिस नहीं है कोई ऐसा इंसान जो शुरू में उसकी सारी विल्पावर इन हैबिट की शुरुआत में बिल्ड करने में लगा दे जब एक बार हैबिट बहुत कम विल्पावर से भी होने लगती हैं वो इंसान बाद में रिवार्ड पाता है अब विल्पावर के बारे में बात करते हैं आपको अपनी विल्पावर को खर्च करने की बचाए इन्विस्ट करना चाहिए ताइम के साथ एक हैबिट जिसके लिए सिगनिफिकेंट विल्पावर लगती है, वो ट्रांस्वाम हो जाएगी, एक ऐसी हैबिट में जो आटोमेटिक बन जाती है, और जिसमें जादा सोचने के जुरत नहीं पड़ती, बिना अच्छी हैबिट्स के, कुछ लिमिट्स हैं, कि आप अपनी परसनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ म में ट्रांस्वार्म किया जा सकता है, यह आपके विल्पावर को रिलीज करेगा, ताकि आप मुश्किल चीजों पर काम कर पाएं, हैबिट्स को बिल्ड करने के लिए, एक से बारा महीने के बीच कुछ भी टाइम लग सकता है, अब अलग-लग तरह की हैबिट्स के बारे मे जानते हैं, जब हैबिट्स के बारे में बात आती है, तो इस assumption पर जम करना असान है, कि हैबिट्स बुरी होती हैं, आप कुछ चीजों के बारे में सोचते हैं, जैसे smoking या junk food खाना, और कई लोग मान लेते हैं, कि बुरी आदते छोड़ना बहुत मुश्किल होता है, और उन हैबिट्स को अपनाना, बुरी हैबिट्स से ज़्यादा मुश्किल हो सकता है, लेकिन इस पर काम करना मुश्किल नहीं होना चाहिए, हम सभी जानते हैं, कि बुरी आदते usually damaging होती हैं, और हमारी health या personal growth के लिए फायदेमन नहीं होती हैं, एक बुरी आदत को छोड़ने की क कोशिश करने की बचाए, इसे किसी नहीं आदत से replace करने की कोशिश करें, कुछ ऐसी जो आपके overall being को improve करें, या आपकी productivity और काम को increase करें, पुरानी आदते वो हैं, जो चीज़े आप लंबी टाइम से करते आ रहे हैं, वो पुरी तरह से automatic होती हैं, और इसमें कोई willpower नहीं जगती, इसलिए आपके पास जितनी चाहें उतनी पुरानी आदते हो सकती हैं, हालकि जब भी आप एक नई आदत को अपनाना चाते हैं, आप अपनी willpower पर अच्छा खासा दबाव डाल रहे होते हैं, इसी वजह से आप एक टाइम में कुछ ही आदतों को अपनाने में limit हो स सोचे कि एक आदत आप पर अपसे कई सालों में या दुषकों में क्या आफ़ डालेगी, हाबिट का फायदा, आपके लिए गए हर action का result नहीं होता है, जबकि ये long term में आपकी life पर complete impact होता है, जब आप एक long term perspective को अपनाते हैं, ये बिल्कुल clear हो जाता है कि हाबिट अड़ करने का सबसे important aspect होता है consistency, अगर आप लगातार अपनी habit complete नहीं कर सकते हैं, तो कोई chance नहीं है कि आप इसे long term में maintain रख पाएंगे, एक नई habit को अपनाना किसी वक्त exciting लग सकता है, लेकिन अगर इसे जारी रख पाना बहुत जादा मुश्किल है, और आप इसे खुद करते habits suicide की तरह है, एक दिन के लिए habit को miss कर देना, आपके long term success के chances को 5% से घटा देता है, जबकि दो दिन लगातार इसे miss कर देना, इसे 40% तक घटा देता है, इसे 3 दिन तक miss कर देने से, आपको इसे फिर से शुरू करना पड़ेगा, habits को आपके routine का हिस्सा बनने में time लगता है, ये शुराती दिनों में बहुत important होता है, कि आप अपनी habits daily complete करें, ये तना जादा critical नहीं हो सकता, कि आप एक habit के automated होने के बाद, एक भी दिन miss ना करें, लेकिन शुरू के कुछ महिनों में, वो सब कुछ करें, जो आप ये ensure करने के लिए कर सकें, कि आप एक दिन भी इसे miss ना करें, जब भी आप किसी habit को miss करने जा रहे होते हैं, खुद को consciously याद दिलाएं, कि आप इसे skip कर रहे हैं, और अपने आपको बताएं, कि आप इसे क्यों skip कर रहे हैं, लेकिन कभी भी इसे दुबारा skip ना करें, सब कुछ planning से नहीं जाएगा, ये भी important है, कि आप ये accept कर कि चीजें हमिशा plan के according नहीं जाती, कभी-कभी हम आमारी habits को complete नहीं कर पाएंगे, ये पुरी तरह से आपके control से बाहर हो सकता है, कुछ situation में, आप same way में अपना routine complete नहीं कर पाएंगे, fitness का एक example लेते हैं, छुटी के दिन, अपने fitness routine को ना रोके, हो सकता है आपको अपने gym, ये equipment का access ना हो, या उतना जादा time ना हो, लेकिन घर के बाहर jog करना, और अपने room में push up, ये sit up के कुछ sets करना, कुछ भी ना करने से better है, इन situation में, आपको सिर्फ इसे करने की जरुत है, चाहे आप इसे एक बुरे तरीके से ही करते हैं, याद रखें कि habit की power, individual execution में नहीं है, लेकिन consistency में है, skip करना कहीं जादा बुरा है, comparatively इसे बुरे तरीके से करने से, माफ करें और आगे बढ़ें, कोई भी perfect नहीं होता है, और आखिर में आप भी एक दिन miss कर ही देंगे, सबसे जरुरी चीज ये है, कि जब ये गलतियां होती हैं, ये देखें कि आप कैसे react करते हैं, खुद को अपनी गलतियों पर कोशने, और उन्हें आपको रोकने देने या give up करने की बज़ाय, खुद को माफ करें और refocus करें, जिस तरह success और progress आपको motivate कर सकती है, mistakes को खुद को motivate करने के लिए use करें, जो भी mistake आप करते हैं, उसे consider करें, और समझने की कोशिश करें, कि कि वो क्यों ही, गलतियां अकसर वहाँ पर आपका ध्यान लाती है, जहां कुछ adjustment किये जाने की जरूत होती है, अगर कोई चीज प्रापरली काम नहीं कर रही है, figure out करें की क्यों, और adjust करें, जिस तरह आपको गलती किये जाने पर खुद को माफ करने की जरूत है, आपको success को success जल्दी और अकसर नहीं मिल रही है, तो possibility है कि आप पूरी तरह से हार मान लेंगे, बजाए इसके, momentum को बनाये रखने का बहतर तरीका ये है, कि progress को celebrate किया जाए, अपने commitment को और इस fact को celebrate किया जाए, कि आप रोज उठ रहे हैं और अपनी habit पर काम कर रहे हैं, अब बात करते नहीं इस book के दूसरे पार्ट के बारे में, जिसमें हम जानेंगे कि कैसे habit को choose किया जाए, honesty, जब बात एक habit के साथ track पर बने रहने की आती है, तो honest रहना एक fundamental skill है, इसकी जरूरत तब भी पढ़ती है, जब आप अपनी habit सेलेक कर रहे होते हैं, ये भी important है कि आप खुद के स उपन और honest रहें, कोई कमजोरी है तो उसे accept करें और उन पर ध्यान दे, कुछ option दिये गए हैं, जिसमेंसे हम कुछ को consider कर सकते हैं, क्या आप unhealthy या unfit हैं, क्या आप खुद को unmotivated और unorganized मानते हैं, अगर हाँ, तो ये कुछ ऐसे areas हैं, जिस पर ध्यान देने की जरूत है, औ और नई और अच्छी habits को introduce करने की जरूत है, बावजोद इसके कि आपकी कमजोरी को मानना कितना मुश्किल हो सकता है, best possible habit को adopt करने के रास्ते में ये बहुत critical है, अगर आप already किसी चीज़ में अच्छे हैं, तो उस field में एक नई habit बनाना असान होता है, मुश्किल पार्ट ये है कि उस area में एक नई habit introduce करवाना, जिसमें आप अच्छे नहीं हैं, लेकिन जितना ये मुश्किल होता है, यहीं पर सबसे significant और best changes बाहर आते हैं, अब हम high priority को समझते हैं, पहली habit जो आपको टैकल करनी चाहिए, वो है high priority habits, आपको इन habits की care करनी होगी, और इन पर बने र skills पर नजर रखें, काम करने के लिया से ये बहुत फायदेमन हो सकता है, responsibility लें, बहुत सारे लोग खुद उनके साथ हुए negative events और situation से अलग कर लेते हैं, ये इसलिए कि वो मान लेते हैं, कि वो उनकी गलती नहीं थी, हालकि ये attitude अपना कर, आप negative experience से कभी सीख नहीं ये नहीं कह सकती कि ये असान है, लेकिन ये possible है, कि ये है कि आप इस cheese के साथ इमानदार रहें, कि क्या आपको success हासिल करने से रोक रहा है, इसकी जिम्मेदारी लें, और इन्हें सुधारने के लिए नई habits बनाएं, नई habits को जोड़ें और पुरानी habits को हटाएं, जब बात habits को बनाने की आती है, तो दो तरह के लोग होते हैं, हम इसे कुछ लोग अपने जिन्दगी में नई चीजों को अड़ करने को आसान पाते हैं, और दूसरे वो जो चीजों को घटाना प्रिफर करते हैं, देखेंगी कि आप अपनी डाइट से junk food को बाहर कर सकते हैं, या एक gym routine implement कर सकते हैं, ये बेशक एक बहुत अच्छी चीज है, कि दोनों शमतों पर काम किया चाहे, बढ़ाने वाली या घटाने वाली, हालकि ये habit को बनाते टाइम, अपनी स्टेंथ की तरफ जुकने में कोई बुराई नहीं है, आप जानते हैं, मोटिवेशन के बारे में, जब आप खुद को आगे बढ़ने में स्ट्रगल करता हुआ पाते हैं, ये वो जगह है, जब मोटिवेशन आता है, आपको समझने की जूरत है, कि क्यों आप नहीं habit को डॉप्ट करना चाहते हैं, आपके driving force क्या है, यही पर खुद के साथ इमानदार बने रहना, consideration में आता है, और मजबूत बने रहने में सक्षम होंगे, छोटे से शुरू करें, consistent बने रहें, और एक manageable pace पर इसे बढ़ाते रहें, इस तरह आप finish line पर पहुचने के अनुकूल बनते हैं, ना कि starting line के, अब बात करेंगे accountability के बारे में, एक perfect world में, आप नई habits अडॉप्ट करने में सक्षम कर रहें हैं, make sure करें कि वो समझे के कितना regularly, आपको अपनी habits complete करनी हैं, और वो check कर सकें कि आप सही राश्ते पर हैं या नहीं, आप में इस बुक के third part के बारे में बात करेंगे, the habits, छे अलग-लग तरह की habits होती है, positive habits, जब आप खुद के और दूसरों के बारे में positive सोचते ह health habits, अच्छा खाना, enough sleep लेना, regular exercise करना, expansion habits, जदा से जदा अपने comfort zone से बाहर निकलना, नई countries में travel करना, नई foods और culture का experience लेना, regularly लिखना और reflect करना, organizational habits, ensure करना कि आपका महौल clean है, गंदगी और कबार को बाहर करना, एक calendar और schedule रखना, अपना inbox और workload maintain करना, social habits, time पर होना और commitment प जरूरी है, productivity habits, quit करने से दो गुणा करना, जब भी आप quit करना चाहें, quit करने से पहले, दो गुणा जोर push करने पर लगाएं, procrastination बंद करें, plan करें, अब बात करते हैं, इस book के आखरी और चौथे part के बारे में, getting started, शुरात में habits को nurturing की जरूत होती है, ये कोई आसान काम नही है, कि नहीं habit अपनाने का आपने decide किया, और इस पर काम करना शुरू होके, आपको ये consider करना होगा, कि किस तरह आपकी life में fit होने वाला है, और क्या ये ऐसा है, जिसे आप regularly कर सकते हैं, ये exciting हो सकता है, लेकिन ये overwhelming भी हो सकता है, जब बात एक नहीं habit को बनाने की आती है, त हम अपने behavior को उन benefits को लेने के हिसाब से adjust करते हैं, तो दोस्तों ये थी superhuman by habit की summary, वापस से इसके key points को दोरा लेते हैं, habits कुछ ऐसी हैं, जिसे हम सहर जूरूप से adopt करते हैं, एक habit एक behavior या activity है, जो आप अपना time बचाने और productivity बढ़ाने के लिए सहर जूरूप से करते हैं, ज time के साथ एक habit एक action से transform होती है, जिसके लिए काफी energy की जूरूप पड़ती है, तब ये एक automatic चीज में transfer होती है, जिसके लिए जादा सूचने की जूरूप नहीं पड़ती, बिना अच्छी habits के, उन चीजों पर limitation लग जाती है, जिने आप अपनी personal life और professional life में अचीव कर सकते हैं, फुरानी habits ऐसी चीजे हैं, जो आपने काफी लंबे time तक की हैं, वो बिलकुल automatic है, और उनके लिए किसी willpower की जरत नहीं होती है, इसलिए आपके जितने चाहे old habits हो सकती हैं, जब या आप एक नई habit और introduce करना चाते हैं, आप अपनी willpower पर एक अच्छा दबाव डाल रह होते हैं, इसी वज़ा से आप एक time में कुछी habits रिंटर्डूस करवा पाते हैं, जहां possible हो, अपनी habit complete करने में एक भी दिन skip ना करें, ये शुराती stage में बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, habits की power किसी दिन के individual execution में ना होकर, consistency और repetition में है, चूग जाने पर खुद को माफ करे और अपनी progress को celebrate करें, अपनी कमजोरियों को लेकर खुद के साथ इमानदार रहें, ये वो area है, जिन पर आपको काम करने की जरुत है, नई habits अपनाने के लिए, अपने motivation को समझें, एक बुरी habits को छोड़ने की कोशिश करने की बचाए, इसे नई habits से replace करने के बारे में सोचे तो दोस्तों ये समझें यहीं पर खत्म होती है, हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो आप इस book को खरीद कर और भी detail में पढ़ सकते हैं, इसके साथ साथ अगर आप हमारी book summary को पढ़ना भी चाते हैं, जिसे recently इंडिया का best educational podcast का award भी मिला है, तो चली फिर मिलते हैं, और भी बहतर summary के साथ, thank you so much.